हर किस जुकेगा नई सला रहे होते हैं पुश्पा टू का सब एक्साइटेड होके बैठे हैं उसके चक्कर में कोई भी मेकर्स अपनी फिल्म इसके आसपास रिलीज करने से भी डर रहा है और तो और रोही शेटी की मल्टी स्टारर फिल्म सिंगम अगैन भी पोस्पोन हो जाती है इसी के डर से फिर य कुछ ठीक नहीं चल रहा है और तो और अलू अर्जुन अपनी छुटियों पर निकल गए हैं और सुकुमार भी निकल लिये गए और शूटिंग पड़ी है बीच में और जान तो जब निकल गई जब अलू अर्जुन को एक डिफरेंट लुक में देखा गया तो अब कमेंट करके वजाएं और इस न्यू पोस्पोन वाली बात में किसनी सचाए है और आल टेल यू इन दिस वीडियो हाई मैं हूँ साक्षी जोहान और आप देख रहे हैं आरकाव कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है अलो अर्जन स्टाराप पुष्पा 2 इस साल की मोस्ट अंटिसिपेटेड फिल्म है ये एक ऐसे फिल्म है जिसके रिलीस से पहले ही लोगों ने से हिट सूपर हिट कहना शुरू कर दिया और इस फिल्म से लोगों को इतनी उमीदे थी कि सभी को लग रहा था कि भाई ये ज जवान का भी record तोड़ देगी लेकिन इसके postpone होने से काफी लोग disappoint हो गए है और honestly इसका buzz जो उस time पर बना हुआ था वो अब थोड़ा सा down लग रहा है क्योंकि फिल्म ही जो December के लिए टल गई है फिल्म को postpone का इने का reason भी सुन लो ना यार पहले तो हुआ ये कि फिल्म के डिरेक्टर सुकुमार साफ को फिल्म में कुछ scenes और कुछ उनके VFX पसंद नहीं आ रहे थे और उन्होंने उस scenes को दोबारा shoot करने का मन बनाया इसलिए फिल्म की date को postpone करके सीधा 6 December के लिए रख दिया गया लेकिन पिछले कुछ राइम से फिर से ये rumor आने लगे कि भाई प खुटियों पर निकल गये और वो भी अपनी trademark डारी के बिना उसे clean करा के फिर तो सबको लगा कि भाई कई बहस पानी में क्योंकि जब से उनकी कुछ फिल्मे हिट हुई है जैसे कि आवेशम वो जरा fame बटोने बिजी हो गए है जो कि बनता भी है खैर बट अब वो अपनी shooting फिर से resume करने वाले हैं और रही फाहद और अलू अर्जुन के scenes की बाद तो उसकी shooting बाद में होगी जब अलु अर्जुन यही प्रातना है कि आराम से इस फिल्म को निकाल दो यार यहां यह ऐसी खबरे ना कमजोर दिल वालों के लिए नुकसान देई थाबित हो सकती है तो हम कह रहे हैं कि हम पर रहम खाओ और अब इसे ज़ादा इंतजार नहीं हो पाएगा हमसे वैसे ही पत्थर दिल पे रत के यह ऑगर्स से डिसेंबर वाली बात पर हम राजी हुए हैं मन को मनाया है कि चलो कोई नी अच्छे कामों में न देरी लग जाती है सबर का फल मीठा होता है पर यह तो सबर का इंतहान लेने वाली बात हो रही है ऐसा मत की खेर अब आप करिए प्रात्ना और उससे पहले मुझे कमें ये बताएं कि पुषपा 2 या फिर गेम चेंजर किसके लिए आप सबसे जादा एक्साइट है और इस एक ही महीने में हो रहे है क्लैश के बारे में आपका क्या कहना है रामचरन की गेम चेंजर या फिर अलु अर आपका